यस फ्रेंड्स, अब मैं इस पेज में आपको बताऊंगी कि HTML head, title and body, ये चार टैग ऐसे हैं जिनका हर एक वेब पेज में यूज होगा, इनके बिना हमारा वेब पेज नहीं बनेगा। ओके, तो HTML क्या होता है, इसकी रूट एलिमेंट होता है किसी भी HTML डॉक्यूमेंट का। जब भी हम HTML डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं तो हम इसी टैग से अपना पेज स्टार्ट करते हैं। ओके, और हेड टैग क्या होता है, it is use to define header of the document. अपने डॉक्यूमेंट का हम जो भी हेडर पार्ट में जो भी चीज़ लेना चाहते हैं, लाइक हेडर पार्ट में आप टाइटल लेते हो, नाम लेते हो अपने वेब पेज का, तो वो मेंशन करने के लिए हम यूज़ करते हैं हेड टैग। इसका काम बस इतना है कि आप हेडर पार्ट, जैसे ही हमारा जी मैंने एक वेब पेज बनाया है, यहाँ पे ड्रॉ किया है, तो इसका जो ऊपर वाला पार्ट है इसको हम हेडर पार्ट बोलते हैं। और जो ये जहाँ पर हमारा वेब पेज डिस्प्ले होता है, ये जो चीज़ें डिस्प्ले होती हैं, आप इमेज डिस्प्ले करते हो, टेक्स्ट डिस्प्ले करते हो, टेबल डिस्प्ले करते हो, वो सारी चीज़ें डिस्प्ले होती हैं बॉडी टैग में। ठीक है, हेडर टैग में आप जो भी चीज़ लिखोगे वो डिस्प्ले यहाँ पर नहीं होगी, वो ऊपर डिस्प्ले होगी। लाइक आप टाइटल वेब पेज का लेना चाहते हो तो वेब पेज के ऊपर साइड में आप देखना यहाँ पर आपका टाइटल मेंशन होगा। तो इस टाइटल को मेंशन करने के लिए हमें सिर्फ हेडर की ज़रूरत पड़ती है और हेडर को हम टाइटल नाम देते ही हम हेड को क्लोज भी कर देते हैं। जब आप हेड को क्लोज करोगे तभी आप बॉडी को स्टार्ट करोगे। हेड आपने क्लोज नहीं किया, बॉडी आपने स्टार्ट कर दिया, तभी भी आपका वेब पेज शो नहीं होगा या उसमें जो भी कंटेंट आपने लिखा है वो डिस्प्ले नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर मैंने आपको एक रफ आइडिया दिया है कि वेब पेज कैसा होता है। वेब पेज आपने देखा ही होगा कि एक वेब पेज होता है जहाँ पर अपनी कंटेंट या इन्फॉर्मेशन हम डिस्प्ले करते हैं और उसके ऊपर के पार्ट को हम टाइटल बार बोलते हैं, जहाँ पर हमारे वेब पेज का टाइटल शो होता है। तो हम इसकी कोडिंग देख लेते हैं, बहुत सिंपल सी कोडिंग है ये। यस, यहाँ पर हमने स्टार्ट कर दिया HTML पेज को। तो सबसे पहले हमें लिखना पड़ेगा HTML और इसको सबसे पहले लिखते हैं और सबसे एंड में क्लोज करते हैं। ओके, और जितनी भी पेजेस, जितनी भी हमारी यहाँ से लेके यहाँ तक जितनी भी इंफॉर्मेशन आती है वो HTML स्टार्टिंग टैग और HTML एंडिंग टैग के बीच में आती हैं। ठीक है, तो फिर हमने स्टार्ट कर लिया अपना हेड पार्ट, क्योंकि HTML के बाद हमारा हेड पार्ट शुरू हो रहा है, तो यहाँ से हम हेड पार्ट शुरू करेंगे। फिर टाइटल आ रहा है, हमने टाइटल लिख लिया। Title is also container tag, तो टाइटल को ओपन किया, अपने पेज का नाम दिया हमने, टाइटल दिया और उसके बाद में उसको क्लोज कर दिया। अब हमारा टाइटल वाला काम हो गया, हेडर वाला काम फिनिश हो गया, तो हम हेड को यहाँ पे क्लोज कर देंगे। आई होप आप समझ रहे होंगे कि ओपन करना एंड क्लोज करना क्या होता है। बस छोटा सा एक डिफरेंस है, यहाँ पे एक स्लैश होता है और यहाँ पर स्लैश नहीं होता है, तो इसको हम बोलते हैं ओपनिंग और इसको बोलते हैं क्लोजिंग। ओके, अब यहाँ से हमारा बॉडी स्टार्ट हो रही है, बॉडी पार्ट स्टार्ट हो रहा है, तो बॉडी लिखा, बॉडी पार्ट में हमने कुछ नहीं लिखा है, सिर्फ कंप्यूटर एप्लीकेशन लिखा है, तो उतना हमने इसके टैग के बीच में लिख दिया। आप क्या कर सकते हो, आप बॉडी यहाँ लिखोगे, कंप्यूटर एप्लीकेशन यहाँ लिखोगे, बॉडी यहाँ पे क्लोज भी कर सकते हो, ऐसे भी लिखोगे तभी भी आपका कोड करेक्ट होगा। ठीक है, तो मैंने आपको क्लियरिटी दिखाने के लिए यहाँ पे क्या किया है, बॉडी स्टार्ट किया है, कंप्यूटर एप्लीकेशन लिखा है, उसके नेक्स्ट लाइन में बॉडी को क्लोज किया है। बस इतना ही हमने यहाँ पे डिस्प्ले किया है, इसके बाद कुछ भी यहाँ पर डिस्प्ले नहीं किया है, तो आप HTML अपना क्लोज कर सकते हो।
अब इतना हमारा छोटा सा कोड हो गया जिसमें आपके वेब पेज पे सिर्फ एक लाइन शो होगी जिसमें लिखा होगा कंप्यूटर एप्लीकेशन। अब अब इस कोड को टाइप करने के बाद में अपने इस कोड को नोट पैड पे टाइप करना है और इसको सेव करना है। Save it by giving extension dot H T M L या फिर डॉट एच टी एम एल। ठीक है, एच टी एम लिखो चाहे एच टी एम एल लिखो, आपका वेब पेज सेव हो जाएगा और आप उसको वेब ब्राउज़र में शो कर सकते हो, डिस्प्ले कर सकते हो।
यहाँ पर मैंने नोटपैड फाइल ओपन कर ली है जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि एक नॉर्मल सा वेब पेज हम कैसे बनाते हैं। उसमें मैं कोई एडिटिंग नहीं करूंगी, कोई उसमें कलर चेंज एंड कोई भी टैग, एक्स्ट्रा टैग यूज़ नहीं करूंगी। सिर्फ मैं आपको H T M L head, title and body tag का यूज़ करने बताऊंगी, जिस इन चारों टैग के बिना हम कोई भी एच टी एम एल पेज या कोई भी वेब पेज हम नहीं बना सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं स्टार्ट करती हूँ अपना H T M L document, H T M L, और यहाँ पर मैंने ले लिया है हेड टैग और इसके अंदर मुझे लेना है टाइटल टैग। ओके, अब मैं टाइटल, चलो फॉर द टाइम बीइंग मैं टाइटल को भी कुछ नहीं लिखती हूँ, ब्लैंक रखती हूँ मैं टाइटल को भी। ओके, और यहाँ पर मैंने अब मेरा टाइटल का काम पूरा हो चुका है तो मैंने हेड को क्लोज कर दिया है। ओके, अब हेड पार्ट हमारा पूरा हो चुका है, मैं बॉडी पार्ट को स्टार्ट करूँगी और बॉडी पार्ट में मुझे कुछ भी नहीं लिखना है। ठीक है, मुझे वेब पेज पे कुछ भी डिस्प्ले नहीं कराना है, तो यहाँ पर मैंने बॉडी पार्ट को क्लोज करके एच टी एम एल को भी क्लोज कर दिया है। अब मैं इसको सेव कर लेती हूँ, my web page okay dot H T M L, और यहाँ पर मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा ऑल फाइल्स और इसको मैं डेस्कटॉप पर सेव करने जा रही हूँ, तो लोकेशन दे देते हैं desktop and now click on save button. अब मैं इसको इन मिनिमाइज कर देती हूँ और देखते हैं कि यहाँ पर क्या हमारा बना है वेब पेज। यस, ये मेरा बन गया है, इसको मैं ओपन कर लूँगी। यस, आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपका एक वेब पेज बन गया है जिसमें आपने टाइटल uh, कुछ भी नहीं दिया था, ठीक है, और आपने बॉडी पार्ट में भी कुछ नहीं दिया था। ये सारा बॉडी पार्ट आपका ब्लैंक है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। ओके, अगर हम यहाँ पर अपना पेज का टाइटल दे देते हैं, या मैंने दे दिया है यहाँ पर वेब, मैं स्मॉल में ले लेती हूँ ताकि आपको डिफ्रेंशिएट हो, वेब पेज वन। ओके, यहाँ मैंने इसको देख के और इसको दोबारा से सेव करना पड़ेगा। सेव करने के बाद में जब आप इसको ओपन करोगे तो इसको रीलोड कर लेना। देखिए अब यहाँ पर फ्रेंड्स यहाँ पर आ गया वेब पेज वन, जो कि मैंने टाइटल का टाइटल दिया है इसमें। ओके, तो ये हो गया हमारा हेड पार्ट और ये हो गया नीचे व्हाइट पोर्शन जितना भी आपको दिख रहा है ये सब बॉडी पार्ट है। अभी हमने यहाँ पर कुछ भी नहीं लिया है इसलिए बॉडी पार्ट हमारा ब्लैंक दिख रहा है, व्हाइट कलर का दिख रहा है, इसमें कोई भी चीज़ या कोई भी टेक्स्ट हमने नहीं लिखा है। अब मैं आपको लिखकर बताती हूँ कि अगर मैं बॉडी पार्ट में कुछ देना चाहती हूँ तो वो मुझे कहाँ लिखना होगा। लाइक मैंने यहाँ पर आपको दे दिया दिस This page is my first web page. Okay, ये मैंने लिख दिया इसमें बॉडी पार्ट में, इसको सेव कर लेते हैं। अब चलते हैं अपने क्रोम में एंड इसको रिलोड करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आ गया this page is my first web page. मतलब यहाँ पे जितना भी वाइट पोर्शन ब्लैंक वाला है, उन दो टैग के बीच में जो बॉडी स्टार्टिंग टैग है बॉडी क्लोजिंग टैग है, आप उसके बीच में कुछ भी लिखोगे, ये बॉडी टैग ओपनिंग वाला एंड बॉडी टैग क्लोजिंग वाला, आप इनके बीच में कोई भी लाइन लिखोगे तो वो आपकी वेब पेज पर डिस्प्ले करेगी।